जी मेरे भाई, बात कर रहे हैं हम discount की। Discount बेसिकली दो टाइप का होता है, एक को बोलते हैं हम Trade Discount और एक को बोलते हैं हम Cash Discount। Cash Discount का फर्दर अगर हम नाम देखें तो इसे बोला जाता है Settlement Discount या इसे बोला जाता है early payment discount. Cash discount, settlement discount या अर्ली पेमेंट Discount। और Trade Discount आपको पता है, जब भी कोई चीज जिस टाइम हम खरीद रहे होते हैं या बेच रहे होते हैं, at the time of transaction, at the time of transaction, कौन सी ट्रांजैक्शन, सेल की या परचेज की, जिस discount का जिक्र होगा उसे Trade Discount कहते हैं। मतलब क्या है इसका कि इसको जैसे अगर आप एक बंदा बार्गेनिंग करता है कि वो कहता है कि ये चीज पचास रुपए की है, बंदा बार्गेनिंग करके चीज पैंतालीस रुपए में खरीदता है तो उसे Trade Discount कहते हैं, ये जो पांच रुपए का discount हमें मिल जाता है। या अगर हम एक चीज खरीदने जाते हैं, हम उसे कहते हैं कि जनाब बताओ क्या कीमत है, वो कहता है जी पचास रुपए। हम कहते हैं जी हमने ना पचास चीजें खरीदनी है, सौ चीजें खरीदनी है, वो कहता है अच्छा दो रुपए कम दे देना, ये भी Trade Discount है। मतलब Trade Discount वो discount है जो हम चीज को खरीदते या बेचते वक्त उसकी लिस्ट प्राइस कम करवा लेते हैं, उसे कहते हैं Trade Discount। जो उसकी असल कीमत है उस कीमत से कम कीमत पर सेटलमेंट करना, उस कीमत जो उसकी असल कीमत है उसे कहते हैं Trade Discount। और Trade Discount की कोई बुक्स के अंदर रिकॉर्डिंग नहीं होती, no recording in the books of prime entry, no journal entry. करते क्या है, जब इनवाइस बनाते हैं सेल या परचेज की, इनवाइस में ही Trade Discount माइनस करके लिख देते हैं, रिड्यूस या रिडक्शन फ्रॉम इनवाइस वैल्यू। जैसे चीज पैंतालीस से पचास की पैंतालीस की खरीद रहे हो या बेच रहे हो तो आप इनवाइस भी पैंतालीस की बनाओगे, पचास की इनवाइस भी नहीं बनेगी। मतलब इनवाइस को जिस तरह बन सकती है minus five is equal to forty five.
तो Trade Discount का तो जिक्र खैर हो गया कि जनाब Trade Discount क्या होता है कि जब हम कोई चीज खरीदते हैं या बेचते हैं उस वक्त जिस Discount का जिक्र करते हैं, जिस Discount की बात होती है, उसे हम Trade Discount कहते हैं और ये बुक्स के अंदर रिकॉर्ड नहीं होता। अब आ जाते हैं Cash Discount। Cash Discount या अर्ली पेमेंट Discount या Settlement Discount PRC 4 के लिए very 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 important concept. इसमें से दो चार सवाल लोगों को आ जाते हैं और बहुत बेसिक सा सवाल होते हैं, अगर आप थोड़ा सा समझ लोगे तो आसानी हो जाएगी। Cash Discount, Settlement Discount या अर्ली पेमेंट Discount का मतलब क्या है कि अभी मैं सिर्फ सेल्स का केस बता रहा हूं। क्या कौन सा केस बता रहा हूं? सेल्स का, कि अगर हम कोई चीज बेच रहे हैं, सेल कर रहे हैं और साथ एक ऑफर कर रहे हैं कि भाई साहब अगर आप पैसे हमें जल्दी दे दोगे विद इन 10 डेज या 8 डेज या 20 डेज, अगर आप 10 दिन के अंदर पैसे दे दोगे, अर्ली पेमेंट कर दोगे, हम आपको 5% Discount दे देंगे। ये एट द टाइम, ये जो रिडक्शन इन सेल प्राइस नहीं हो रहा या रिडक्शन इन परचेज प्राइस नहीं हो रहा, बल्कि जो कीमत फाइनल हो गई है, हम कहते हैं कि अगर वो पैसे आप जल्दी दे दो हम आपको Discount दे देंगे। जो कीमत फाइनल हो गई है Trade Discount माइनस करने के बाद, फिर हम कहते हैं, और ये हमेशा सेल क्या होगी, हमेशा क्रेडिट पे, क्योंकि उधार पे चीज बिकेगी, हम उसे ऑफर करेंगे कि भाई अगर जल्दी पैसे दो दोगे तो 10 दिन के अंदर या 8 दिन के अंदर व्हाटएवर, हम आपको मजीद 5% रियायत दे देंगे। गॉट इट? तो इसे कहते हैं अर्ली पेमेंट Discount या Settlement Discount या Cash Discount. अब ये पेपर में सवाल कैसे बनता है? पेपर में सवाल जरा लिखता हूं मैं, वो कहता है कि एट, ये बड़ा डिटेल, यही सवाल आपने गौर से देखना है और साथ नोट भी कर लो। At 1/1/2023 goods sold for rupees 4000 at, कुछ इस तरह से लिखा जा सकता है, 5 over 10 n over 45।
इस चीज को मतलब क्या है भला? इस चीज का मतलब यह है कि अगर इस फॉर्मेट में लिखा हो कि आपने जो वन वन ट्वेंटी थ्री को गुड सेल की है वो 45 दिन की उधार पे की है, 45 डेज के क्रेडिट पे की है, ठीक है। अगर 10 दिन के अंदर वो पे कर देगा, if payment made in payment in 10 days, अगर वो 10 दिन के अंदर पेमेंट कर देगा आप उसको 5% Discount दे दोगे। बात समझ लगी इसकी? Five by ten N over forty five, ये बहुत कम है, लेकिन कभी-कभी पेपर में इस फॉर्मेट में भी सवाल आ जाता है। हाँ, अगर वो डायरेक्ट लिख दे कि if payment with in made within 10 days 5% discount is allowed, ठीक होगी बात? ये बात समझ रहे हो? वन वन ट्वेंटी थ्री को चीजें जी जी,
जी एन क्या है यहाँ पे? एन यहाँ पे क्या है?
एन है time, total time 45 days. N क्या है? 45 डेज, ठीक है। 45 दिन की उधार पे हम चीजें बेच रहे हैं 4000 की। अगर वो बंदा हमें 10 दिन के अंदर पेमेंट कर देगा तो हम उसे 5% रियायत दे देंगे। ठीक होगी बात। अब आ जाते हैं इसके केसेस पे। 6 केसेस बनते हैं, इसका मतलब है ऐसा भी पॉसिबल है इस एक सवाल से भी 3 सवाल बन जाए। 6 मुख्तलिफ केसेस बनते हैं, याद रखें इसके। तो करें बिस्मिल्लाह फिर जी। सबसे पहला केस, हमें लगता है, हमारा पास्ट एक्सपीरियंस कहता है, केस नंबर ए, हमारा पास्ट एक्सपीरियंस कहता है it is expected customer avail the discount. हमारा पास्ट एक्सपीरियंस कहता है कि कस्टमर जिसको हमने 4000 की चीजें बेची हैं उधार पे, वो Discount ले लेंगे। तो कहता है अगर आपको लगता है ना Discount ले लेंगे, तो हमने एक एंट्री पास करनी है वन वन ट्वेंटी थ्री को। तो एंट्री वो कहता है कि आप ऐसा करें, अकाउंट रिसीवेबल टू सेल की जो आप एंट्री पास कर रहे हो, अकाउंट रिसीवेबल टू सेल्स, वो फिर 4000 से ना पास करो, पांच फीसद कम करके करो, क्योंकि आपको लगता है कि पूरे पैसे नहीं मिलेंगे। चार हजार की तो टोटल सेल है, आपको लगता है वो पांच फीसद discount ले लेगा। वो कहता है अगर आपको लगता है ना पांच फीसद वो discount ले लेगा, तब आप रिड्यूस अमाउंट से एंट्री पास करो, फुल अमाउंट से एंट्री पास ना करो। किस अमाउंट से एंट्री पास करो? रिड्यूस्ड अमाउंट से। मतलब रिड्यूस अमाउंट कितनी बनती है? चार हजार का पांच फीसद कितना बनेगा? चार हजार का पांच फीसद जल्दी से बनाओ, दो सौ।
दो सौ।
वो कहता आप ऐसा करो थर्टी एट हंड्रेड से अपनी सेल और रिसीवेबल रिकॉर्ड करो। मुझे एक बात बता दो, ऐसा करने के लिए कौन सा कॉन्सेप्ट कहता है? बताओ जरा।
Prudence concept.
Prudence concept.
Prudence concept, good. Prudence concept हमें कहता है अगर आपको लगता है कि आपके एसेट्स और इनकम कम हो, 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 होनी है तो आप कम कर दो। आप अपने इनकम और एसेट्स ओवरस्टेट करने की इजाजत नहीं है। तो प्रूडेंस कॉन्सेप्ट हमें कहता है कि अगर आपको लगता है कि आपके रिसीवेबल और इनकम चार हजार नहीं बल्कि अठतीस सौ होगी तो आप थर्टी एट हंड्रेड लिखें। बट उसके लिए ये शर्त जरूरी है, पहले आपको पास्ट एक्सपीरियंस से ऐसा लगता हो कि लोग discount लेते हैं। डन। उन्होंने दस तारीख को पैसे दे दिए। अगला केस, पहली तारीख को एंट्री पास करेंगे थर्टी एट हंड्रेड से, उन्होंने दस तारीख को पैसे दे दिए। मुझे बताओ कितने पैसे देंगे वो? चार हजार देंगे या थर्टी एट हंड्रेड देंगे?
Thirty eight hundred.
Good one, thirty eight. तो हम कैश डेबिट कर देंगे और अकाउंट रिसीवेबल क्रेडिट कर देंगे थर्टी एट हंड्रेड से, क्योंकि हमने एंट्री पास ही थर्टी एट हंड्रेड से की हुई है।
Thirty eight hundred.
Got it? Cash debit, account receivable credit. या दूसरा केस, ऐसा पॉसिबल है कि हमें लगता था कि वो दस दिन के अंदर पेमेंट कर देंगे, लेकिन उन्होंने दस दिन के अंदर पेमेंट नहीं की, उन्होंने दस दिन के अंदर पेमेंट नहीं की, बल्कि उन्होंने पेमेंट जाकर पैंतालीस दिन बाद, अच्छा थर्टी कर लो ताकि ना एंट्री पास करते हुए ना परेशानी ना हो, या मैं थर्टी डेज करने लगा हूं।
यस पॉसिबल है सर।
ताकि ना वो अगले महीने पे जाते ही नहीं है। थर्टी डेज करने लगा हूं ताकि ना एंट्री बनाते हुए आपको परेशानी ना हो। तो यहां पर मैं एंट्री पास कर देता हूं थर्टी वन ट्वेंटी थ्री। अच्छा, ये जो मैंने या का वर्ड लिखा हुआ है ना, इन दोनों में से कोई एक एंट्री बन पाएगी। या तो वो दस तारीख को पैसे देगा या फिर दस तारीख को पैसे नहीं देगा। नहीं देगा तो मुझे बताओ वो पैसे तीस तारीख को अगर देगा तो बताओ कितने पैसे देगा, थर्टी एट हंड्रेड या पूरे चार हजार?
Four thousand. Four thousand.
चार हजार।
और इसका मतलब है फिर हम कैश डेबिट करेंगे चार हजार से, लेकिन हमने अकाउंट रिसीवेबल तो लिखे हुए हैं थर्टी एट हंड्रेड के। जब हमने पहली दफा एंट्री पास की थी तब तो हमें यही लगता था ना कि थर्टी एट हंड्रेड रिसीवेबल होंगे, और अब जब खत्म होंगे तो उसी अमाउंट से खत्म होंगे। ये जो टू हंड्रेड का फर्क आएगा ये हम रेवेन्यू या सेल्स को जो पहले कम लिखा था, रेवेन्यू या सेल्स टू हंड्रेड से क्रेडिट कर देंगे। ये जनाब पहले केस का तीनों एंट्रीज। बात हमें लगी?
सर इस 200 को discount के नाम से लिख सकते हैं?
वो ना जी ना, बिल्कुल नहीं। Discount तो हमने ना दिया है ना लिए, discount तो पहले ही रिकॉर्ड कर दिया था। ये टू हंड्रेड हमारा रेवेन्यू कम रिकॉर्ड हुआ है, वो रेवेन्यू को दोबारा हमने लिख दिया जब हमें कंफर्म हो गया। अभी भी ना, मैंने आपको शायद पहले भी बताया था कि ये हमारी icap की बुक के अंदर इस तरह से किया हुआ है, वरना ग्यारह तारीख को एक एंट्री पास होती है, ग्यारह तारीख को, जिस दिन वो टाइम एक्सपायर हुआ है। लेकिन वो हम वो आज आगे जाकर आप इंशाल्लाह एफ ए टू में जाकर पढ़ लोगे, I F R S fifteen में ये पढ़ाया जाएगा आपको। लेकिन अभी आप बस यहां तक ही देखें जो हमारी बुक कहती है। बस मैं यहां तक इसलिए रह रहा हूं क्योंकि अभी आपको ज्यादा जरूरत नहीं है। दोबारा जरा एक नजर देख लीजिए। लो जनाब, पहला सवाल पेपर में आएगा कि अगर आपको एक्सपेक्टेड है कि discount मिल जाएगा तो बताओ आप फुल अमाउंट से सेल रिकॉर्ड करोगे या रिड्यूस अमाउंट से? तो पहला जवाब रिड्यूस अमाउंट, और ये एंट्री भी रिकॉर्ड करवा दी मैंने। फिर अगर दस दिन के अंदर वो पेमेंट कर देता है, कहता जी ठीक है दस तारीख को या आठ तारीख को या सात तारीख को पेमेंट हो गई, तो एंट्री पास होगी cash debit account receivable credit. या फिर एक्सपेक्टेड था कि वो सवाल यहां पे आएगा, वो कहता है एक्सपेक्टेड था कि वो कर देगा लेकिन उसने पेमेंट की नहीं, उसने जाकर तीस तारीख को की, तो तीस तारीख को तो फुल पेमेंट करेगा। लेकिन एक्सपेक्टेड के केस में हमने अकाउंट रिसीवेबल लिखा हुआ था थर्टी एट हंड्रेड, तो वो थर्टी एट हंड्रेड से खत्म करेंगे और जितना कम रेवेन्यू रिकॉर्ड किया था रिकॉर्ड कर लेंगे। ये बात क्लियर हो गई? इजाजत है आगे जाने की? चले जी
जी सर जी।
जी जी आगे आ जाए केस नंबर टू।
दूसरा केस, वो कहता है कि जनाब पास्ट एक्सपीरियंस कहता है it is not expected, it is not expected, आपको नहीं लगता कस्टमर विल पे अर्ली, मतलब आपको नहीं लगता कि कस्टमर ने जल्दी पैसे पे कर देने हैं। पहले लगता था कि पे कर देंगे तो रिड्यूस अमाउंट से, अब आपको नहीं लगता कि वो कस्टमर आपको पे कर देगा, तो वन वन ट्वेंटी थ्री को आप एंट्री पास करोगे, account receivable debit sales credit चार हजार से, आप फुल अमाउंट रिकॉर्ड कर दोगे, आप फुल अमाउंट रिकॉर्ड कर दोगे। डन। लेकिन अनएक्सपेक्टेडली अगर इसी केस में इसको होल अमाउंट से रिकॉर्ड करेंगे, अगर आपको नहीं लगता ना कि कस्टमर पैसे पे कर देगा तो फुल अमाउंट से रिकॉर्ड कर देंगे। बट हुआ ये, अगर ये केस बन जाए कि कस्टमर ने पैसे दे दिए, अब मुझे बताएं आपको एक्सपेक्टेड नहीं था, आपने चार हजार रिकॉर्ड कर दिया, बट अगर वो दस दिन के अंदर पे करेगा तो पूरे चार हजार पे करेगा या थर्टी एट हंड्रेड पे करेगा?
Thirty eight hundred.
Thirty eight hundred
Thirty eight hundred.
गुड वन, कैश हमारे पास थर्टी एट हंड्रेड आएगा, लेकिन हमने अपना अकाउंट रिसीवेबल तो चार हजार से रिकॉर्ड किया था, वो चार हजार से खत्म कर देंगे। ये जो टू हंड्रेड है ये discount उसने हासिल कर लिया। देखिए बहुत आसान सवाल है, लेकिन पेपर में कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि ये टोटल जो बनते हैं ना केसेस, वो बारह केसेस बनते हैं, छह केसेस बनते हैं सेल्स के और छह केसेस बनते हैं इसके परचेज के। कल के टेस्ट में ये सारे केसेस डिस्कस होंगे आपके, सारे वन बाय वन सवाल मैंने देने हैं, तो उस टेस्ट में आपने दिमाग लड़ाना है और ये आपने हल करना है, तो इंशाल्लाह मसाइल हल हो जाएंगे। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि जितना कंफ्यूज कर सकूं सवाल देते वक्त वो करूं। जी जनाब, अकाउंट रिसीवेबल, तो ये जो है आपका दो सौ का, दैट इज discount अलाउड या रेवेन्यू डेबिट कर देंगे, discount अलाउड या रेवेन्यू। यहां पर आकर, आकर discount अलाउड आकर रिकॉर्ड होगा। वो कहते हैं कि दो केसेस हैं, या तो discount अलाउड या रेवेन्यू। कहते हैं रिकॉर्ड कैसे करना है S O F, S O C I के अंदर। कहते हैं discount अलाउड को ट्रीटेड एज सेल्स रिटर्न। कहते हैं जैसे आप सेल्स रिटर्न ही माइनस करते हो सेल्स में से बिल्कुल वैसे discount अलाउड को सेल में से माइनस कर देना है। ये लाइन आपकी किताब में लिखी हुई है। 200 को कैसे रिकॉर्ड करना है? या अदर एक्सपेंस में, या फिर रेवेन्यू से ऐसे माइनस करना है जैसे सेल रिटर्न माइनस करते हो। ये किताब में आपकी एज इट इज लाइन लिखी हुई है। गॉट इट? या अगला केस।
सर जी इससे इससे सेल तो हमारी आई नहीं, तुम्हारा स्टॉक का सारा रिकॉर्ड ख़राब हो जाएगा।
जी जी, क्या कहते हो?
सेल रिटर्न से रिकॉर्ड करेंगे लेकिन सेल रिटर्न तो हुई नहीं हमारे पास।
नहीं नहीं, ये आपने पहले सेल्स कितनी लिखी हुई है? चार हजार से लिखी हुई है ना, वन वन ट्वेंटी थ्री को, और एक्चुअल में तो दो सौ हमें नहीं मिलना,
जी। जी।
तो ये सेल्स से स्टॉक का रिकॉर्ड खराब नहीं होता, क्योंकि स्टॉक का रिकॉर्ड ना होता कॉस्ट पे आ रहा होता है, सेल वैल्यू पे नहीं आ रहा होता। स्टॉक का रिकॉर्ड किस पे आ रहा होता है?
ओके।
कॉस्ट पे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये सिर्फ सेल्स की अमाउंट जो चार हजार लिखी है उसमें से दो सौ कम हो जाएगा बस। और दूसरे लफ्जों में अदर एक्सपेंस में लिख दो या इनकम माइनस कर दो, एक ही बात है। या अगर वो दस दिन के अंदर पेमेंट नहीं करता, वो पेमेंट करता है जाकर थर्टीएथ को, फिर कितने पैसे पे करेगा? पूरे चार हजार। और आपने याद होगा आपने लिखा भी कितनी अमाउंट से था इसमें? पूरे चार।
चार हजार से।
अब जरा जल्दी से इस सवाल को बड़े ध्यान से देखें क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है। मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूं ताकि ये सारा आपको एक ही स्टेज में नजर आ जाए। लो मेरे भाई, ये हैं आपके छह एंट्रीज। ये जो एंड वाली दो एंट्रीज हैं, इन दोनों में से कोई एक होगी एंट्री पेपर में। इसको नोट करो और पेपर में ध्यान से इसको हैंडल करना। कोई एक एंट्री पूछी जाएगी। एक तो सवाल आपसे ये पूछा जाता है कि मेरे भाई discount एक्सपेक्टेड है तो बताओ रिड्यूस अमाउंट है या फुल अमाउंट, तो रिड्यूस अमाउंट। Discount एक्सपेक्टेड नहीं है तो फिर जी कौन सी अमाउंट? एक्सपेक्टेड नहीं है तो फुल अमाउंट, एक्सपेक्टेड है तो रिड्यूस अमाउंट। फिर ये एंट्रीज हैं, वो एंट्रीज भी पूछ लेगा और अमाउंट भी पूछ सकता है। ठीक है मेरे भाई, ये है सेल्स का केस। अब हम बस पांच दस मिनट और हैं, परचेज का केस भी पढ़ लेते हैं ताकि ये discount वाला मामला खत्म हो जाए। बाकी कुछ जो चीजें जितनी भी हैं वो मैं कल बता दूंगा आपको इस चैप्टर की। ठीक है, तो फिलहाल आप चलें परचेज के ऊपर। किसी का माइक ऑन आ रहा है, काइंडली वो माइक अपना ऑफ कर दें ताकि वो हल्का सा शोर आ रहा है। अब है परचेज का केस। पहले हमने जो डिस्कस किया है वो था सेल का केस, अब है जनाब परचेज का केस।
हाँ जी, ये बड़ा इंटरेस्टिंग केस है और आई कैप के पास यही एक चीज है जहां से वो हमसे गलती करवाएगा। कहता है सवाल बना लेते हैं, one one twenty three goods purchased for rupees ten thousand under किस कंडीशन पे हम कर लेते हैं जनाब five over ten N over thirty. क्या मतलब है इसका कि जनाब टोटल उधार है तीस दिनों की, अगर पांच दिनों दस दिनों के अंदर पे कर दिया तो पांच फीसद रियायत मिल जाएगी, discount मिल जाएगा। That is early payment discount है, it is not a trade discount. इसमें भी अगर Trade Discount का जिक्र होगा तो वो इनवाइस में से ही माइनस करके लिखेंगे। डन होगी बात। अब आ जाएं, बिस्मिल्लाह करते हैं। यहां से वो हमसे गलती करवाता है। पहला case, it is expected payment made within 10 days. It is expected payment made within 10 days. मेरे भाई केस बी भी साथ लिख लो। It is not expected payment made within 10 days. It is not expected payment made within 10 days. दोनों केस साइमल्टेनियसली बना लेते हैं, दोनों केसेस साथ ही हल कर लेते हैं। लो मेरे भाई, पहला बात कहता है कि जनाब ऐसा है कि आपको लगता है कि आप पैसे पे कर दोगे तो बताओ फुल अमाउंट से रिकॉर्ड करोगे या रिड्यूस अमाउंट से रिकॉर्ड करोगे। ये सारी चीजें हमने पढ़ी हुई हैं।
फुल अमाउंट है
फुल अमाउंट से, क्योंकि प्रूडेंस कंसेप्ट हमें कहता है कि आप लोग अपने एसेट्स और इनकम ओवरस्टेट नहीं कर सकते, बट एक्सपेंसेस और लायबिलिटीज अंडरस्टेट नहीं कर सकते, कम नहीं लिख सकते।
क्योंकि प्रूडेंस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग।
आपको एक्सपेक्टेड है या एक्सपेक्टेड नहीं है, आप फुल अमाउंट से रिकॉर्ड करोगे, दोनों केसेस में फुल अमाउंट से रिकॉर्ड करोगे।
सेल के केस में एक्सपेक्टेड था तो रिड्यूस अमाउंट, एक्सपेक्टेड नहीं था तो फुल अमाउंट। परचेज के केस में दोनों केसेस में फुल अमाउंट, क्योंकि परचेज हमारा एक्सपेंस होता है, पेबल हमारी लायबिलिटी होती है। एक्सपेंस और लायबिलिटीज को अंडर स्टेट करने की इजाजत नहीं है प्रूडेंस कंसेप्ट के तहत। तो लो मेरे भाई वन वन ट्वेंटी थ्री को जो हम एंट्री बनाएंगे, purchase debit account payable credit दस हजार से, purchase debit account payable credit दस हजार से, दोनों केसेस में चाहे एक्सपेक्टेड था चाहे एक्सपेक्टेड नहीं था, फुल अमाउंट से रिकॉर्डिंग होनी है। बात क्लियर हुई? फिर आगे वो कहता है कि अगर दस तारीख को पेमेंट कर देते हैं, अगर हम दस तारीख को पेमेंट कर देते हैं वाकई, तो मुझे बताओ हम पूरा दस हजार पे करेंगे या पांच फीसद माइनस करके पे करेंगे?
ये पाँच फीसद माइनस करके देंगे वैसे।
पांच फीसद अगर हम माइनस करेंगे तो मुझे ये बताओ कितनी अमाउंट बनती है? दस हजार का पांच फीसद लो,
Five hundred.
Five hundred. इसका मतलब है हमारा जो लाइबिलिटी है वो तो पूरी दस हजार से खत्म हो जाएगी, बट हमारा जो कैश है वो नाइन्टी फाइव हंड्रेड जाएगा। ये जो पांच सौ का डिफरेंस आ रहा है, that is discount received. Discount received या परचेजेस क्रेडिट करोगे फाइव हंड्रेड से, मतलब या अदर इनकम में लिखोगे या परचेज में से माइनस करके लिखोगे, ऐसे जैसे परचेज रिटर्न करते हैं। दो केस दो हैं, या का वर्ड है इसमें। और इस केस में क्या होगा, बिल्कुल सेम एंट्री, अकाउंट पेएबल दस हजार, चाहे आपको एक्सपेक्टेड था या नहीं था, लेकिन अब तो आप कैश पे कर रहे हो ninety five hundred, discount received या फिर परचेज पांच सौ। समझ लगी? सेल के केस में थोड़ा डिफरेंट है, परचेज का केस दोनों केसेस में सेम है। या अगला केस बनता है कि भाई उसने दस दिन में पेमेंट नहीं की, तो फिर वो कब पेमेंट करेगा?
थर्टीएथ को तो थर्टीएथ को तो पूरे पे करेगा ना, थर्टीएथ को वो पूरे दस हजार पे करेगा। अकाउंट पेबल टू कैश दस हजार, अकाउंट पेबल टू कैश। दोनों केसेस में जब वो discount नहीं लेगा तो कितने पैसे पे करेगा? पूरे पूरे। हाँ जी, मुझे यकीन है कि आपको समझ जरूर लगी होगी। इन केस अगर आपको समझ नहीं लगी तो कल, कल क्लास में मुझसे लाजमी डिस्कस करना, ठीक है।
यस सर, आगे समझ।
ये मैं शेयर भी कर दूंगा, तो फिर जिसने ऑनलाइन ये लेक्चर सुनना है उसको भी नहीं समझ लगी तो वो वहां पर जाकर मैसेज कर दे तो मैं रिप्लाई कर दूंगा, या किसी भी केस में। अब आपने ये जो अंग्रेजी पढ़नी है ये काइंडली लाजमी पढ़नी है, ये आपने discount अलाउड, ये सारी अंग्रेजी पढ़ के ये एग्जांपल नंबर टू हल करना है।
सर वो एक मिनट क्वेश्चन दिखाइएगा क्वेश्चन।
जी जी दिखा देता हूँ मेरे भाई, दिखा देता हूँ। डिसऑनर चेक मैं कल डिस्कस कर दूंगा, काउंटर भी मैं कल, जी वैसे तो आपको पता है लेकिन फिर भी मैं जरूर बताऊंगा कल। और ये सवाल भी आपने लाजमी करना है अगर आप चाहते हो कि आपका पेपर लाजमी पास हो, ये एग्जाम्पल नंबर फोर भी, ठीक है। लो जनाब ये आप चेक कर लें, मैं थोड़ा सा जूम आउट भी कर देता हूँ। ये है हमारा परचेज के दोनों केसेस। तो कल जनाब आपका टेस्ट होगा, यहां तक जितना आज हमने पढ़ लिया है तो लाजमी टेस्ट अटेम्प्ट करना है सबने। अगर कोई मसला आता है इसमें से, मुझे लगता है आपको ना पेपर में दो से तीन एमसीक्यूज आते हैं, ठीक है। तो ये जो discount का केस है, ठीक है। अब आप आराम करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज।